हेलो दोस्तों, welcome back to the channel. आप खूब मेहनत करो, वो गोल, वो ड्रीम अपनी ज़िंदगी में manifest करो, आप कर सकते हो क्योंकि आप डिजर्व करते हो। मैं चाहता हूँ कि आप अपनी लाइफ में एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी गोल रखो, एक इतना बड़ा गोल रखो कि अगर आपने वो चीज़ अचीव कर ली then it will blow your mind, आपका दिमाग ख़राब कर देगा। हाँ, मैं चाहता हूँ ऐसा गोल अपने पास रखो, सोचो उसके बारे में, और इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि उस गोल को, उस एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी गोल को कैसे हम अचीव कर सकते हैं। Yes, we can achieve that goal in our life because nothing is impossible. कुछ भी इम्पॉसिबल नहीं है, बिलीव करो मेरे ऊपर। इन दिस वीडियो मैं आपको फाइव स्टेप्स बताऊंगा। बहुत ही ईजी, बहुत ही सिंपल फाइव स्टेप्स हैं, बट अगर आप उसे डेली बेसिस पे डिसिप्लिन के साथ करोगे तो मैं वादा करता हूं कि ये आपकी ज़िंदगी को चेंज कर सकता है। वो गोल चाहे कितना भी बड़ा हो, कितना भी इम्पॉसिबल हो, आप उसको manifest कर सकते हैं। So watch this video till the end, and अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और अपने फैमिली फ्रेंड्स से शेयर करिए। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं फाइव स्टेप्स प्रोसेस। वो फाइव स्टेप्स हैं detachment, doubt, alignment, law of assumption and manifestation. इन पांचों को हम समझते हैं ढंग से। फर्स्ट पॉइंट है डिटैचमेंट। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। पास्ट में तो हो सकता है बहुत प्रॉब्लम हुई हो, बहुत ट्रामाज हुई हो, बहुत ही निगेटिविटी हुई हो, आपने बहुत मेहनत की हो, बट अनफॉर्चुनेटली रिजल्ट्स आपको नहीं मिले जैसा आप चाहते थे। I get that, I understand. वही माइंडसेट लेके आप आगे चल रहे हैं तो आपके अंदर हर चीज़ में प्रॉब्लम्स आ रही हैं, आपको हर चीज़ में निगेटिविटी दिख रही होगी। कैसे होगा, कब होगा, क्यों होगा, कब हो सकता है, बहुत इम्पॉसिबल है, I get that, but वो डिटैचमेंट रखना बहुत ज़रूरी है। आपको बच्चा बनना पड़ेगा। एक बेबी बिल्कुल प्योर हार्टेड होते हैं, उनके अंदर बिल्कुल निगेटिविटी नहीं होती है। एक छोटे बच्चे को उसका फादर उसको हवा में उछालता है तो वो हंसता है, वो खुश होता है, क्योंकि उसको पक्का यकीन है कि उसके फादर उसको होल्ड करेंगे। You have to trust this process like this. Universe पर, गॉड पर ट्रस्ट करो कि अगर वो आपको गिरा रहा है तो वो आपको होल्ड करने के लिए भी खड़ा है। Detachment is the first step. Second step is doubt. Doubt आएंगे ही आएंगे आपके दिमाग में, जिसको हमको हटाना है, क्लटर को हटाना है। अनफॉर्चुनेटली हम ह्यूमंस हैं, दिन भर में सिक्सटी सेवेंटी थाउजेंड थॉट सोचते हैं। Believe me, nineteen percent of times हम लोग सब निगेटिव ही सोचते हैं। जब आपके अंदर डाउट आएगा तब आपके अंदर प्रॉब्लम्स आएंगी, because तब वो डाउट आपको निगेटिविटी का क्लाउड लेकर आएगा और वो निगेटिविटी का क्लाउड बड़ा होता चला जाएगा और तब से आपको नहीं समझ में आएगा, because वहाँ पे आप लॉजिक ढूंढेंगे, कैसे होगा, कब होगा, क्यों होगा, हो भी सकता है, मैं डिजर्व करता हूँ या नहीं करता हूँ। आप नीचे गिरते चले जाएंगे। और जो आपका एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी गोल है, जो आप चाहते हैं लाइफ में अचीव करना, उसका बिल्कुल अपोजिट सोचने लग जाएंगे कि ये पॉसिबल ही नहीं है।
आपके अंदर डिस्परेशन आ जाएगा। Desperation to achieve that goal. जहाँ पे भी डिस्परेशन होता है ना, आप वो चीज़ अचीव कर ही नहीं सकते हैं। Because desperation का मतलब होता है इनसिक्योरिटी। कहीं ना कहीं आपके अंदर आपको लग रहा है कि मैं अचीव नहीं कर सकता हूँ, मैं डिजर्व ही नहीं करता हूँ। और ये बहुत ही छोटे छोटे थाट्स होते हैं जो बड़े होने लग जाते हैं समय के साथ साथ। फॉर एग्जाम्पल, मैं एक लड़की से फ्रेंडशिप करना चाहता हूँ, शी इज़ वेरी ब्यूटीफुल, और मैं एक एवरेज लुकिंग पर्सन हूँ, तो मैं क्या सोचता हूँ, यार वो मेरे से फ्रेंडशिप क्यों करेगी, I am such an average person, मैं उसके सामने तो खड़ा ही हो नहीं पाता हूँ। It's like मेरे अंदर कॉन्फिडेंस नहीं है। मुझे जॉब के लिए इंटरव्यू के लिए जाना है, मैं अपने माइंड में सोच रहा हूँ कि मैं वो डिजर्व करता हूँ कि नहीं करता हूँ, मेरे पास डिग्री नहीं है, मुझे कैसे वो जॉब मिलेगी, मुझे कैसे वो सैलरी मिलेगी। मैं इतने ज़्यादा डाउट्स कर रहा हूँ कि मुझे वो चीज़ यकीन ही नहीं है कि मैं वो डिजर्व करता हूँ, मैं अचीव कर सकता हूँ। और लाखों लोग आपने देखे होंगे, सोशल मीडिया पे देख सकते हैं, इंटरनेट पे देख सकते हैं, अपने घर में भी देख सकते हैं, कहीं ना कहीं एक ऐसा पर्सन होगा जिसके पास शायद कुछ भी नहीं है, बट वो सेल्फ मेड मैन है, जिसने खुद अपनी ज़िंदगी, अपनी एम्पायर खड़ी की है। So stop doubting yourself. अगर आप खुद पे डाउट करोगे तो आप कुछ भी अचीव नहीं कर पाओगे। You have to believe in yourself, you have to believe in the process, you have to believe in my words कि आप डिजर्व करते हो और आप कर सकते हो। Third point is alignment. Now you have to understand, मैं डिटैच हो चुका हूँ from my past negativity, from my past failure. मेरे अंदर जो डाउट है मैं उसे भी हटा रहा हूँ, वो क्लटर को हटा रहा हूँ, वो गंदगी को हटा रहा हूँ। अब मेरे अंदर क्या दिख रहा है, मुझे अपना goal as a focus person दिख रहा है कि एज ए कैमरा लेंस मैं उसी पे फोकस हूँ। That means I am aligning myself towards that vision. मुझे और कुछ नहीं दिख रहा है। जब मेरे अंदर राइट अलाइनमेंट आता है ना, तो मैं स्टेप्स लेना शुरू कर देता हूँ, because मेरे अंदर कॉन्फिडेंस आता है। मैं बुक्स पढ़ता हूँ जो अचीव करना चाहता हूँ, मैं लोगों से मिलता हूँ जो मैं अचीव करना चाहता हूँ, मैं ऐसे ग्रुप्स फॉलो करता हूँ because मेरे अंदर यकीन होना शुरू हो जाता है। एक निगेटिव पर्सन कभी भी ये नहीं कर सकता because उसके अंदर कॉन्फिडेंस नहीं होता है। अलाइनमेंट आपको will power देता है, जिससे आप स्टेप्स लेते हैं, जिससे आपके अंदर कॉन्फिडेंस आता है। वहाँ से फोर्थ पॉइंट आता है law of assumption. Law of assumption बोलता है कि जो चीज़ आप बिलीव करते हैं वो चीज़ आप प्राप्त कर सकते हैं। कुछ भी, चाहे वो कितना ही बड़ा हो, चाहे वो कितना भी दूर हो, it's really doesn't matter. अगर आप वो बिलीव करते हैं, बिलीव इन द सेंस, आपके पांचों सेंसेस के साथ, it's like if you want to eat mango और आपके पास इस समय नहीं है, तो आपका विजन इतना स्ट्रांग होगा कि आप वो चीज़ देख सकते हैं, आप वो चीज़ फील कर सकते हैं, आप वो चीज़ स्मेल कर सकते हैं, आप वो चीज़ टेस्ट कर सकते हैं। इतनी पावर होती है लॉ ऑफ अजम्पशन में। With the help of visualization वो बिलीव हो जाता है कि हाँ वो मैंगो है मेरे सामने। जब आपका गोल आपके सामने होगा और पांचों सेंसेस वर्क कर रहे होंगे, you can hear, you can taste, you can smell, you can see that thing.
तो वहाँ से लॉ ऑफ अजम्पशन स्टार्ट होता है, बिकॉज निगेटिविटी सारी जा चुकी होती है। And from that fifth point comes automatically and that is manifestation. आपको ऐसे लोग, ऐसे सिचुएशन, ऐसे सर्कमस्टेंसेज मिलेंगे जो आपको मदद करेंगे, आपको वो चीज़ manifest करने में आपको कहीं ना कहीं से कॉन्टेक्स्ट मिलेंगे फ्रॉम द एक्स्ट्राऑर्डिनरी वर्ल्ड, और उसी को लोग मिरेकल बोलते हैं। There is no such thing as a miracle. आपके माइंड का ही सारा गेम है। जब आप ये सारी चीज़ें करते हैं ना, तो माइंड बॉडी स्पिरिट कनेक्शन होता है। Mind, my body and my spirit, my soul, वो वन डायरेक्शन में वर्क करते हैं and that is that one direction, your extraordinary goal that you want to achieve. और वहाँ से पूरी कायनात आपकी मदद करने में लग जाती है to achieve that goal in your life. Make sure कि आप इसको फॉलो करो, इस प्रोसेस को फॉलो करो और एक बड़ा गोल रखो। छोटे मोटे गोल तो सब लोग अचीव कर लेते हैं, तो तुम में क्या डिफरेंस है फिर? कुछ बड़ा करो। Be that one percent in your field and be extraordinary. This will truly make you a magical person. और लोग आपके बारे में बातें करेंगे और कहेंगे देखो इसको क्या था और क्या अचीव कर लिया। I hope this video was very helpful. Like करो, सब्सक्राइब करो और दोस्तों के साथ शेयर करो।